जय हिंद साथियों। साथियों, आज हम लेकर हाजिर हैं बीएड फ़र्स्ट ईयर के मोस्ट VVI क्वेश्चन को लेकर। तो साथियों, आज का क्वेश्चन है परिपक्वता की अवधारणा, यानी कि कॉन्सेप्ट ऑफ maturity, यानी कि आखिर कोई भी बच्चे परिपक्व हो जाते हैं, उनके अंदर सोचने समझने की जो गुण आ जाती है वो आखिर कैसे काम करती है, उसके उसका लक्षण क्या है और उसको हम लोग शैक्षणिक महत्व क्या है, परिपक्वता के शैक्षणिक, यानी कि अगर कोई भी बच्चा धीरे धीरे यूथ होता है, परिपक्व होता है, तो उसको किस स्थिति में उसे शिक्षा से जोड़ना चाहिए। तो ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। परिपक्वता की अवधारणा की व्याख्या करें और इसके शैक्षणिक महत्व क्या है, ये क्वेश्चन बोल रहा है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो आंसर लिखा है, परिपक्वता की परिभाषा निम्नलिखित वैज्ञानिकों के द्वारा दिया गया है। यानी कि परिपक्वता जो है इसका डेफिनेशन, इसका परिभाषा अलग-अलग वैज्ञानिकों के द्वारा दिया गया है, जो कि निम्नलिखित है। अब देखिए, बहुत सारे अलग-अलग वैज्ञानिकों का अलग-अलग मानना है, अलग-अलग परिपक्वता का डेफिनेशन दिए हैं। तो सबसे पहले वैज्ञानिक का नाम निकल कर आता है क्रिगमैन, एक तरह का वैज्ञानिक है और ये क्या कहना चाहते हैं परिपक्वता के बारे में। तो क्रिगमैन के अनुसार उम्र बढ़ने के रूप में परिपक्वता को परिभाषित करते हैं। देखिए, अब क्रिगमैन का कहना है कि जब बच्चों का उम्र बढ़ता है तो उसके अंदर परिपक्वता भी बढ़ता है और उसी को ये परिपक्वता मानते हैं। यानी कि क्रिगमैन के अनुसार देखिए, हम लोग क्या देखें कि परिपक्वता का जो परिभाषा है अलग-अलग वैज्ञानिकों के द्वारा दिया गया है, जो नीचे लिखा हुआ है। तो पहले हम लोग देख रहे थे क्रिगमैन का। तो क्रिगमैन का कहना है कि जब बच्चों की में उम्र बढ़ती है तो उसी को ये परिपक्वता कह देते हैं। यानी इनके अनुसार अगर देखा जाए तो बच्चों के उम्र बढ़ने को क्रिगमैन परिपक्वता मानते हैं। वहीं अगर एक और वैज्ञानिक जिसका नाम है बोल्डविन, वैज्ञानिक का नाम क्या है, बोल्डविन है, और इनके अनुसार देखा जाए तो परिपक्वता गोद लेने में वृद्धि को कहते हैं। जो बच्चा को गोद में लिया जाता है, धीरे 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 वो गोद से बाहर आने लगता है, तब उसको जो है ये बोल्डविन साहब परिपक्वता कह देते हैं। यानी बोल्डविन के अनुसार देखा जाए तो गोद जो बच्चा को लेते हैं उसमें अगर वृद्धि हो जाए, मतलब क्या, जो बच्चा गोद से बाहर आ जाता है, अपने पाँवों पे चलने लगता है, तो उसको बोल्डविन साहब ने परिपक्वता कहा है। फिर अगला है एक वैज्ञानिक ऊन और ऊन।
ये वैज्ञानिक का नाम है ऊन और ऊन। तो इनके अनुसार देखा जाए तो परिपक्वता का अर्थ है कि बच्चे विकास के कुछ चरणों में कुछ कार्य करने में सक्षम हो जो पहले नहीं कर सकते थे। अब देखिए, ऊन और ऊन के अनुसार देखा जाए, ऊन और ऊन एक वैज्ञानिक है, इनका कहना है कि परिपक्वता उसको हम कहेंगे जो जो बच्चे के विकास के कुछ चरणों में, यानी कि बच्चा में कुछ विकास हुआ है, डेवलप हुआ है और कुछ ऐसा कार्य करने लगा है जो पहले नहीं कर सकता था। यानी इनके अनुसार देखें तो जो बच्चा अब अभी कर रहा है और पहले नहीं करता है, करता था, तो उसको ऊन और ऊन ने परिपक्वता नाम दिया है। फिर आगे है परिपक्वता के कुछ लक्षण, यानी कि कुछ लक्षण होते हैं जिसको परिपक्वता हम लोग समझ सकते हैं। जैसे कोई भी रोग का कुछ न कुछ लक्षण होता है, अगर कुछ लक्षण दिखता है तभी हम समझ जाते हैं कि हमारे अंदर वो रोग पनप रहा। तो वैसे ही परिपक्वता हम उसी को कहेंगे जिसमें इनमें से कुछ लक्षण दिखाई पड़ेंगे। तो इसके लक्षण जो है निम्नलिखित है। पहला है स्वचालित प्रक्रिया। स्वचालित प्रक्रिया का मतलब ये होता है कि कोई बच, कोई भी बच्चा आ, अपने से ही कोई प्रक्रिया कर लेता है, अपने से नहा लेता है, अपने से नित्य प्रक्रिया कर लेता है, अपने से ब्रश करना, अपने से टॉयलेट कर लेना, अपने से मतलब अपने से स्वचालित प्रक्रिया यानी कि जो दिनचर्या होती है उसको खुद से कर लेना, तो उसको परिपक्वता हम लोग बोलेंगे कि ये परिपक्व हो गया है। मतलब कि आ, वो अपनी प्रक्रिया जो है खुद से कर ले रहा है, नहाना, ब्रश करना, टॉयलेट जाना, ये वो अपना अपना खुद का सेहत का ध्यान रखना, वो स्वचालित प्रक्रिया याद रखिए। अगर वो कर रहा है तो हम उसको परिपक्व मानेंगे, वो बच्चा परिपक्व हो गया है। दूसरा इसका लक्षण है तरक्की और विकास। उसके अंदर धीरे धीरे तरक्की की भावना आने लगती है, वो चीज़ों को सोचने समझने लगता है और वो डेवलप करने लगता है धीरे धीरे, तो हम समझ जाएंगे कि वो क्या है, परिपक्व हो गया है। और नंबर थ्री, वो सीखने की स्थिति में है, मतलब कि कोई भी चीज़ उसको सिखाया जाता है। देखते हैं बहुत सारे बच्चों को अगर छोटा में ही कुछ चीज़ अगर बताया जाए तो उसको सीखने के लिए बहुत ललायत होते हैं। यहाँ तक कि बच्चा जब बोलना शुरू करता है तो कोई भी चीज़ आप बोलिएगा उसका तुरंत कॉपी करेगा, वो भी ट्राई करेगा उस चीज़ को बोलने के लिए। तो सीखने की स्थिति में जब रहेगा तो उसको भी हम लोग क्या मानेंगे, परिपक्व मानेंगे। तो परिपक्व मानने का ये तीन प्रक्रिया अगर दिखेगा तो पहला स्वचालित प्रक्रिया, दूसरा तरक्की और विकास, और तीसरा सीखने की स्थिति। तो अगर ये तीन लक्षण दिखाई पड़े तो आप समझ पाएंगे कि वो क्या है, परिपक्व हो गया है।
फिर है परिपक्वता के शैक्षणिक महत्व, जो कि क्वेश्चन में था, देख रहे पा रहे हैं यहाँ क्वेश्चन में लिखा हुआ है, इसके शैक्षणिक महत्व क्या है। तो इसके शैक्षणिक महत्व पे हम लोग बात करेंगे। तो परिपक्वता के शैक्षणिक महत्व के बारे में हम लोग यहाँ देखेंगे, जो कि छोटा सा स्टार पॉइंट करके लिखे हैं। तो इसके शैक्षणिक महत्व है निम्नलिखित, जो नीचे लिखा हुआ है इसके शैक्षणिक महत्व है। तो चलिए जरा बात कर लेते हैं कि क्या है। इसको ऊपर की ओर स्क्रॉल करते हैं ताकि आपको क्लियर इसके शैक्षणिक महत्व दिखाई पड़े। चलिए, तो इसके शैक्षणिक महत्व यहाँ हम लोग बात कर रहे थे निम्नलिखित है। उसमें शैक्षणिक महत्व में टोटल महत्व हम लोगों ने यहाँ चार तरीके का महत्व दर्शाया है, तीन नंबर और चार नंबर। तो ये आपके परिपक्वता के शैक्षणिक महत्व को दर्शाया गया। चलिए पहला पढ़ते हैं और समझते हैं कि आखिर पहला शैक्षणिक महत्व इसके क्या है। तो परिपक्वता और सीखने की भूमिका माता-पिता या शिक्षक को यह जानने में मदद करती है कि प्रशिक्षण कब और क्या शुरू करना है। बिल्कुल सही। अब देखिए इसका महत्व क्या हुआ। शैक्षणिक महत्व में ये हुआ कि अगर बच्चा परिपक्व हो गया है तो उसके अंदर की सीखने की भूमिका माता-पिता को आसानी से पता चलता है और शिक्षक को भी यह जानने में मदद मिलता है, यह जानने में मदद मिलता है कि इसकी प्रशिक्षण कब शुरू करें। अगर मान लीजिए कि उसके अंदर परिपक्वता का गुण नहीं आएगा तो कैसे पता चलेगा। जैसे मान लीजिए कि कोई अपने से कुछ ब्रश नहीं कर रहा, अपने से जो भी टॉयलेट वगैरह को पूरा फ्रेश नहीं हो रहा, तो वैसे बच्चों को मतलब क्लास भेजना, स्कूल भेजना वो गलत हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे उसको खुद का ध्यान रख नहीं रख पाता है। तो यही है कि परिपक्वता से क्या पता चलता है कि माता-पिता को ये जानने में आसानी होती है, एक शिक्षक को यह जानने में आसानी होती है कि बच्चों को प्रशिक्षण कब से शुरू किया जाए और क्या शुरू किया जाए, यानी कि उसको क्या पढ़ाया जाए, क्या बताया जाए। तो ये पहला महत्व है। और दूसरा महत्व की बात करें तो परिपक्वता द्वारा निभाई गई भूमिका के ज्ञान से पता चलता है कि बच्चा शिक्षण द्वारा लाभ के लिए पर्याप्त परिपक्व है या नहीं। तो परिपक्वता द्वारा ये भी हम लोगों को पता चल सकता है कि कोई भी बच्चा सीखने के लिए मतलब राजी है या नहीं, मतलब किसी भी चीज़ को सीख लेता है, यानी उसके अंदर सीखने की गुण है, तब हम मान लेंगे कि वो परिपक्व है और उसको सिखाने में भी एक टीचर को या पेरेंट्स को मदद मिलती है। लेकिन जो बच्चा सीखने योग्य है ही नहीं तो उसको सिखाने में भी कठिनाई होती है। तो ये दूसरा महत्व था। और तीसरा महत्व सीखना तब शुरू हो, होनी चाहिए, यानी कि बच्चों के अंदर सीखने का गुण तब शुरू होनी चाहिए जब बच्चा सीखने के लिए तैयार हो। बिल्कुल सही, यानी कि जब बच्चा ही तैयार नहीं रहेगा सीखने की स्थिति में, जैसे बच्चा का जन्म हुआ, अगर उसको आप ए बी सी डी या फिर और भी कुछ सिखाने लगे, वो बच्चा सीखेगा ही नहीं। तो इस तरीके से सीखना तब शुरू होनी चाहिए जब बच्चा सीखने के लिए तैयार हो। यदि बच्चा सीखने के लिए तैयार है और उसे मार्गदर्शन या प्रशिक्षण नहीं दिया जाता है तो उसकी रुचि तरंगित होने की संभावना है। बिल्कुल सही, यानी कि सीखने के लिए एक स्टेज होती है और बच्चा को सीखने के लिए ही तैयार होता है जब बच्चा पूर्ण रूप से तैयार होता है। अगर मान लीजिए कि बच्चा सीखने के लिए भी तैयार है और उसे मार्गदर्शन और शिक्षा नहीं मिला मिला तो उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, उसकी रुचि तरंगित होने की संभावना है। तरंगित का मतलब क्या, उसकी रुचि नष्ट होने की संभावना है। यानी कि एक बच्चा के अंदर सीखने का गुण आ गया है और आप उसको कुछ नहीं सिखा रहे, कुछ शिक्षा नहीं दे रहे हैं, तो वो क्या होगा, तरंगित हो जाएगा, मतलब कि नष्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट गुण, नेक्स्ट नेक्स्ट महत्व है यानी कि शैक्षणिक महत्व, नंबर चार, परिपक्वता उम्र के साथ जरूरी नहीं कि सीखने के साथ आए। यानी कि परिपक्वता कोई ज़रूरी नहीं है कि उम्र के साथ ही आए, वो सीखने के साथ भी आ सकता है। यानी कि किसी भी चीज़ को जानने के लिए भी उत्सुक, बहुत सारे बच्चे किसी भी चीज़ों को जानने के लिए बहुत उत्सुक रहते हैं और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो उत्सुक नहीं रहते हैं, तो उनके अंदर सीखने से भी परिपक्वता का गुण आ जाता है। जैसे एक वैज्ञानिक है जिनका नाम रिशेन है। रिशेन वैज्ञानिक का मानना है कि परिपक्वता परिपक्वता आवश्यक है, लेकिन जीवन के लिए पर्याप्त स्थिति नहीं है, मतलब कि उम्र के लिए ये उन्होंने कुछ सीमा नहीं बताया। वहीं अगर बात करें वहीं अगर बात करें क्रीगमैन का, देख पा रहे होंगे, क्रीगमैन का यह मानना है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ परिपक्वता को, उस परिपक्वता का गुण आता है। तो वहीं रिसेन ने, रिसेन जहां आप देख पा रहे होंगे, ये रिसेन देखिए, रिसेन का मानना है कि परिपक्वता आवश्यक है लेकिन जीवन के लिए पर्याप्त स्थिति नहीं है। मतलब कि उम्र को इन्होंने डायरेक्ट गलत बताया है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि उम्र बढ़ेगा तो परिपक्वता भी बढ़ेगा। तो इस तरीके से आ, उन्होंने क्या किया है, ये बताया है कि सीखने वाला, सीखने का में अगर उसकी विकास है, रुचि है, तो उसको भी रिसेन साहब परिपक्वता बोला है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ देख पा रहे थे कि परिपक्वता के अवधारणा क्या है और इसके शैक्षणिक महत्व क्या है। तो साथियों ये था मोस्ट VVI क्वेश्चन। तो फिर इसी तरीके से हम लोग फ़र्स्ट ईयर के क्वेश्चन को, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को लेकर हाजिर होंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।